The internet is full of bro science, fake knowledge, half information or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
सो पहले शुरू करते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION. सो अगर आप पहली बार आए हैं तो आपको हमारा इंट्रोडक्शन जरूर चाहिए और आज हम बात करेंगे somatic disorders के बारे में। somatic disorders यानी somatic symptoms जिसको बोलते हैं, या somatic symptom disorder एक वो बीमारी है जिसमें के एक इंसान का एक्सट्रीम फोकस उसके फिजिकल सिम्टम के ऊपर हो जाता है। मान लीजिए कि उसको कहीं ना कहीं pain है, कहीं ना, या फिर सिर्फ कुछ नहीं तो कमजोरी है, और उसका पूरा फोकस मुझे कमजोरी है, मुझे कमजोरी है, मुझे दर्द है, मुझे दर्द है, मुझे दर्द क्यों है, मुझे दर्द आ रहा है, बार बार आ रहा है, कुछ कर लो ठीक नहीं हो रहा, 100 डॉक्टरों को दिखा लिया, 200 डॉक्टरों को दिखा लिया, 1000 दवाई खा ली, नहीं ठीक हो रहा, एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी, फुनानी, टुनानी सब कर लिया, नहीं ठीक हो रहा। So what is this? This is an emotional distress, a major emotional distress, and which can cause problems in functioning. इंसान छुट्टी लेके बैठ जाता है, इंसान ऑफिस नहीं जाता, इंसान काम नहीं करता, इसको बोलते हैं somatic symptoms. Somatic एक बीमारी के लेके इतना ज्यादा psychological stress, psychosomatic illness. Somatic obviously कहीं ना कहीं होता क्या है कि आपको हो सकता है कोई बीमारी हो, हो सकता है दूसरी कोई बीमारी ना भी हो, किसी को दूसरी कोई मेजर बीमारी, शुगर, बीपी, थायराइड, डायबिटीज, कोई और बीमारी हो, हो सकता है कोई और बीमारी ना भी हो, या कोई ऐसी बीमारी, आर्थराइटिस, ऐसी कोई बीमारी जिसकी वजह से pain हो रहा हो एक्चुअली में, ऐसा हो सकता है हो भी रहा हो, ऐसा नहीं भी हो सकता, नहीं भी हो रहा, फिर भी ऐसे ही सोचे जा रहे हैं, सिर्फ कमजोरी हो रही है तो सोचे जा रहे हैं। So extreme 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 focus, अगर सारा आपका फोकस उस एक पर्टिकुलर सिम्टम के ऊपर है, फिजिकल सिम्टम, तो वो सिम्टम आपको महसूस होता रहता है, दिक्कत होती रहती है, उसको बोलते हैं साइकोसोमैटिक या somatic symptom, राइट। Now आपका रिएक्शन जो है, बेसिकली सिम्टम होना, ये कोई मेजर सिम्टम, ये बहुत लोगों को होता रहता है, कभी ना कभी किसी सबको कमजोरी होती है, कभी ना कभी सबका कहीं ना कहीं दर्द होता है, लेकिन आपका जो एक इस इंसान का रिएक्शन होता है somatic symptom disorder वाले, साइकोसोमैटिक, उनका रिएक्शन एबनॉर्मल रिएक्शन होता है, नॉर्मल रिएक्शन नहीं होता। ओवर थिंकिंग होती है जोरदार, वर्स्ट आउटकम के बारे में सोचने लग जाते हैं, ये सिम्टम हुआ है तब तो ये कैंसर ही होगा, छाती में दर्द हुआ है हार्ट अटैक ही होगा, पेट में दर्द हुआ है कैंसर होगा, समझ रहे, या पैर में दर्द हो रहा है, हड्डी टूटी होगी। सो समथिंग लाइक this, एकदम वर्स्ट सिचुएशन। और बार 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 डॉक्टर के पास जाते हैं, बार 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 अपनी बात बताते हैं। और ऐसे कई पेशेंट देखे हैं मैंने, तो बहुत देखे हैं और अपने आते रहते हैं रेगुलर, तो बहुत हर डॉक्टर के पास आते रहते हैं। So that kind of a thing is there. <clears throat> So basic point is कि your health concern becomes your central focus of your life, समझ रहे हो? एंड आपका जो एक्चुअल फंक्शनैलिटी है, आपकी जो काम धंधे करते हो, जो कमाई करते हो, वो सब अफेक्ट होने लग जाते हैं। जो आपका परफॉर्मेंस है वो अफेक्ट होने लग जाता है। ये एक तरीके से एंजाइटी बन के रह जाती है। जी हाँ, इसको एंजाइटी भी बोल सकते हैं। कई लोग डायरेक्ट इसको बोलते हैं एंजाइटी तुम्हें कुछ नहीं है, लेकिन ये एक ओवर थिंकिंग, इसको हम अगर बोलेंगे तो somatic symptom disorder है, psychosomatic disorder, राइट। ये कभी कई बार डिसेबिलिटी बन जाएगी आपकी कि आप फिर कुछ काम ही नहीं कर पा रहे हो, आपको लगेगा यार मेरे से तो काम नहीं होता। कई लोग होते हैं, एक इमोशनल फिजिकल डिस्ट्रेस आपको होने लगेगा। अब इसमें ट्रीटमेंट है, बिल्कुल है ट्रीटमेंट, और हेल्प करेगा आपको इससे बाहर निकलने में, एक नॉर्मल लाइफ जीने में, एक अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ जीने में और ठीक हो जाने में। अब समझते हैं कि भाई अगर किसी को ये हो रहा है तो उसको लक्षण क्या होंगे। उसको लक्षण यानी सिम्टम्स जो होंगे उसमें मतलब उसको स्पेसिफिक सेंसेशन होंगे, कुछ स्पेसिफिक चीजें, यानी कि या तो दर्द हो रहा है कहीं ना कहीं, या सांस में दिक्कत हो रही है, या जनरलाइज्ड सिम्टम है, वीकनेस है, ठीक है। अब ये जो है, ये जब सिम्टम आएगी, ये किसी कोई कारण निकल के नहीं आएगा, दुनिया की कोई टेस्ट करा लेंगे अब, it is unrelated to any medical condition which can not, so which can be identified. Heart के टेस्ट नॉर्मल, एंडोस्कोपी नॉर्मल, हर चीज नॉर्मल, टेस्ट कराए जा रहे, कराए जा रहे, नथिंग नथिंग there, right. कोई कैंसर नहीं, कोई हार्ट डिजीज नहीं, कुछ नहीं, बस हो रहा सिम्टम। कई बार सिंगल सिम्टम होगा, कई बार मल्टीपल सिम्टम, कई बार mild symptom, moderate symptom, severe symptom भी हो सकते हैं। The idea is same, right, basic समझना आपको। और <clears throat> सबसे कॉमन इसमें pain है, सबसे कॉमन है pain. और व्हाटएवर कोई भी सिम्टम हो, आप उसके बारे में धुआंधार तरीके सोच रहे हैं, अपनी फीलिंग, अपना बिहेवियर उस सिम्टम के अर्ध गिर्द घूम रहा है, कांस्टेंट वरी हो रही है आपके पोटेंशियल खतरनाक इलनेसेस की, नॉर्मल फिजिकल सेंसेशन को भी साइन समझ रहे हैं कि सर एकदम कुछ महसूस हुआ, यहाँ पे महसूस हुआ तो हुआ। कई बार रोंगटे खड़े होते हैं, अरे कुछ हुआ कुछ हुआ कुछ हुआ, डकार आया तो पेट में जलन हो रही है, समझ रहे हो, पेट थोड़ा सा फूल गया तो कुछ तो गड़बड़ हो रही है। सो you feel एक नॉर्मल सेंसेशन को एबनॉर्मल लेवल तक आपका दिमाग ले जाएगा। सो कई बार you feel that symptoms are very serious, जबकि वो नहीं होते, जबकि कोई एविडेंस नहीं है, कोई सबूत नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है, फिर भी आपको लगता है कि बहुत सीरियस सिम्टम है, कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है, काइंड ऑफ दया।
सो ये बेसिक आइडिया उनका डर होता है कि ये जान का खतरा तो नहीं है, लाइफ थ्रेटनिंग तो नहीं, हार्मफुल तो नहीं, that is the idea, right. Medical evaluation बार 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 करते रहते हैं, अपनी बॉडी को डैमेज ना हो जाए उसके चलते में अपनी बॉडी का हेल्थ विजिट 25 डॉक्टर बदलते हैं, कई ट्रीटमेंट्स पे काम ही नहीं आता, रिस्पॉन्स ही नहीं आता इनको। फिर <clears throat> कई बार इनका सिवियर इम्प्रूवमेंट अगर हो जाए तो ये काम धंधे नहीं कर पाते, नौकरियां छूट जाती हैं, शादियां टूट जाती हैं, गर्लफ्रेंड छोड़ देती है, बॉयफ्रेंड छोड़ देता है, कई चीज़ें होती है। ऐसे में अगर आपकी लाइफ अफेक्ट हो रही है तब आपको डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। इसमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आपके अगर घर में किसी को हुआ है then you need to support that person, right. कोई अगर इस तरह से ज़्यादा सोच रहा है तो उसको सपोर्ट, फैमिली सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। और हाँ, इसके कारण समझिए, कारण में भी एक फैमिली का कारण है, फैमिली इन्फ्लुएंस। फैमिली में अगर मान लीजिए एनवायरनमेंट बहुत अच्छा नहीं है, नेगेटिविटी है, जीन्स फैक्टर है, फैमिली में पहले से ऐसी नेगेटिव थिंकिंग होती रहती थी, माँ बाप माता जी ऐसी सोचती थी, दादाजी इतना सोचते थे, खुद ने देखा है उनको ज़्यादा उल्टा सीधा सोचते हुए, बातें करते हुए, तो फिर खुद भी सोचने लग जाते हैं। काइंड ऑफ ये पूरा इंप्रेशन आपके दिमाग में आता है। जीन्स अपने आप में जेनेटिक आपका एक फैक्टर प्ले करता है, क्योंकि आपकी सेंसिटिविटी बढ़ा सकता है वो pain के ऊपर। कई लोगों ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, मार लो कितना जरा सा हाथ लगा दर्द हो, कई लोगों को मारे जाओ मारे जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता। So those are little bit on the genes also. Plus personal trait होते हैं खुद के। पर्सनल ट्रेट मतलब खुद की पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी, खुद की पर्सनैलिटी, आप इनपुट कितना नेगेटिविटी ले रहे हो, पूरा दिन क्या क्या देख रहे हो, लर्न्ड बिहेवियर होता है। लर्न्ड बिहेवियर मतलब आपने किस चीज़ पे अटेंशन किया, राइट। आप ध्यान ही उसी चीज़ पे दे रहे हो कि यार यही दर्द होगा दर्द होगा दर्द होगा, हुआ, राइट। सो बिहेवियर उसका देखा जाता है, वो भी चीज़ है। प्लस आपके माइंड में क्या फीड हो रहा है, नेगेटिविटी फीड हो रही है, हर जगह सैड सॉन्ग सुन रहे हो, नेगेटिव चीज़ें देख रहे हो, झगड़े देख रहे हो, न्यूज़ सुन रहे हो, उसका भी इफेक्ट पड़ता है। कोरोना की बस गंदी बातें देख रहे हो, उसका इफेक्ट होता है। गलत बातें सुन रहे हो, उसका इफेक्ट होता है। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम है नॉलेज। अगर आपको अवेयरनेस नहीं है, नॉलेज नहीं है बीमारियों के बारे में, तो आप कैंसर समझ लेते हो, हार्ट अटैक समझ लेते हो। फिर अगर आपका कंट्रोल नहीं है आपके इमोशंस पे, तो छोटे से छोटे सा फिजिकल सिम्टम हो गया तो जरा सा चोट लग गई तो रोने लग रहे क्या हो गया, मैं तो मर ही जाऊंगा, मैं तो मर ही जाऊंगी, मेरा तो जीने का कोई मतलब ही नहीं है, काम करने का क्या फायदा है, समथिंग लाइक this. सो <clears throat> ये बहुत एक्सट्रीम लेवल हो जाता है, राइट। सो एंजाइटी डिप्रेशन वाले लोग जिनको ऑलरेडी एंजाइटी डिप्रेशन हो तो फिर से इसमें जा ही सकते हैं। बाकी जिनकी स्ट्रेसफुल लाइफ है, जिनके फैमिली में ट्रॉमा है, कहीं वॉयलेंस है, जो पोस्ट चाइल्डहुड सेक्सुअल अब्यूज हो चुका है, जिनका लेवल ऑफ एजुकेशन लो है, सोशो इकोनॉमिक स्टेटस कम है, ये लोग रिस्क पे आते हैं, ये लोग हाई रिस्क पे आते हैं। जो ऑलरेडी किसी ना किसी बीमारी से बीमार है वो हाई रिस्क पे आते हैं। इनको अगर मान लीजिए किसी को ये है तो ऑब्वियसली वो अपनी हेल्थ का ख्याल नहीं रख पाएगा, राइट। और उल्टे सीधे चीजें ट्राई करने लगेगा, फिजिकली डिसेबल हो सकता है, मेंटली डिसेबल हो सकता है, अनएम्प्लॉय हो सकता है, काम नहीं रहेगा, पैसा नहीं रहेगा, उनका डिप्रेशन, सुसाइडल अटेम्प्ट्स हो सकते हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप क्या करोगे, आप इसको प्रिवेंट कैसे करेंगे? If you want to prevent it, you have to understand, recognise the problem. आपको अपनी बीमारी को साइकोलॉजिकली समझना पड़ेगा। उसके लिए आपके फैमिली मेंबर्स, आपका डॉक्टर, आपका साइकोलॉजिस्ट आपकी हेल्प करेगा। आपका काम क्या है? अगर आपका प्रॉब्लम एंजाइटी, डिप्रेशन तक पहुंच चुका है, you need help, professional help. अगर आपका सिर्फ स्ट्रेस है, you have to understand and manage it with relaxing technique, relaxation techniques, right. अगर आपको साइकोसोमैटिक सिम्टम लग रहा है आपको, तो डॉक्टर से बात करो, वो आपको गाइड भी करेंगे, ट्रीट भी करेंगे, राइट। अब इसका क्या है, psychological ट्रीटमेंट होता है, साइकोलॉजिस्ट, साइकाइट्रिस्ट ट्रीटमेंट करते हैं। कोई साइकाइट्रिस्ट किसी चीज का ट्रीटमेंट करे तो उसका मतलब ये नहीं होता कि वो इंसान पागल ही है, समझ रहे? ऐसा बिल्कुल नहीं होता। So you have to understand कि there are many types of psychological diseases जिसके लिए सिंपल काउंसलिंग भी काफी है। मेरे जो पेशेंट्स होते हैं, the only reason why they get better is because I give them time and they believe on it, right? They believe, what you believe comes true in the proportion of your belief on it. अगर आपको ये भरोसा ही नहीं है कि आप ठीक होंगे तो आप नहीं होंगे। अगर आपको भरोसा है कि इस इंसान से, इस डॉक्टर से मैं ठीक होऊंगा तो आप होंगे। Belief is a very big thing. Ethos बहुत काम करता है। प्रधानमंत्री ने बोला तो आप बाहर घंटा भी बजाओगे, कुछ भी बजाओगे, नाचोगे भी, लेकिन किसी और ने बोला तो कुछ नहीं करो। That's the thing, right? So इसका डायग्नोसिस कैसे होगा? psychological इवैल्यूएशन से। psychological सेल्फ असेसमेंट टेस्ट भी आते हैं ऑनलाइन, ढूंढोगे तो मिल जाएंगे। और अगर कोई अब्यूज है, ड्रग्स लेते हैं, अल्कोहल, दारू, स्मोकिंग, वो एक अलग चीज हो गई, उसको इसमें से निकालना पड़ेगा, वो फिर आपको डिप्रेशन की तरफ ले जाएगा। There are some criteria for diagnosis. वो मेंटल डिसऑर्डर के लेवल तक पहुंच गया है कि नहीं, उसके लिए साइकोलॉजिस्ट आपका इवैल्यूएशन करेंगे। और treatment, psychotherapy. Psychotherapy means <clears throat> cognitive behavioural therapy, जिसमें बातचीत की जाती है आपसे, आपके बिहेवियर को चेंज करने की कोशिश की जाती है, साइकोलॉजिस्ट करेंगे अगर उस लेवल तक पहुंच गई है। और then there is medication. Medication में yes there are some anti depressant, anti depressant दिया जाता है, मूड स्टेबलाइजर दिया जाता है, बूस्ट जो आपका मन सही करेंगे, भाई ठीक होने का मन तो हो, है ना। Those are the things which have to be done. Lifestyle changes, आपको अपने फिजिकल एक्टिविटी मेंटेन रखनी है, आपको एक्टिविटीज में जितनी ग्रुप एक्टिविटीज हैं, worker, social activities, family activities में इन्वॉल्व रहना है। उल्टी सीधी चीजें, दारू, सिगरेट, स्मोकिंग और नेगेटिव इनपुट अपने दिमाग में घुसने नहीं देना है।
बस इतना है। देखो, घर में गंदगी तो नहीं आने देते ना, घर में बदबू वाली चीज, गंदी कूड़ा कोई लेके आ रहा होगा उसको वहीं रोक दो। सिंपल सिंपल है, दरवाजे से अंदर कदम रखना नहीं, राइट। हर चीज जो घर में आती है we see the impact कि ये आएगी तो कीड़े मकोड़े भी आएंगे, ये आएगा तो बास भी आएगी। वैसी ही एक हर इनपुट जो दिमाग में घुसता है, हर जो बात सुनते हैं, हर एक की गाली सुनते हैं, उसकी नेगेटिव बात सुनते हैं, उसके सैड सॉन्ग सुनते हैं, उसका दिमाग पे क्या असर होगा एक सेकंड के लिए बस सोच लेना। अगर दिमाग बोलता है कि ये नेगेटिव है, ये सैड है, ये चीज पॉजिटिव नहीं है, ये पॉजिटिव नहीं है, वो मत देखो, मत सुनो, whatever it is, that's what you need to do. Physically active रहना है। स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए दो सबसे अच्छी चीज है, exercise and yoga. Exercise, yoga and deep breathing, ये आपको करना है। अगर उस लेवल तक आपकी बात नहीं पहुंची है, उस लेवल तक पहुंच गई है कि अब आपसे नहीं हो रहा, go to a doctor, psychologist, psychiatrist. Make sure to share this video to every single person who thinks उनकी बीमारी ठीक ही नहीं हो रही। It's very very important. This is Dr. Paramjeet. Stay connected, stay healthy.